यवतमाल जिले के दिग्रस शहर के ग्रामीण अस्पताल में शुक्रवार को जांच के लिए पहुंची एक गर्भवती महिला को करंट लगने की घटना सामने आई है। अस्पताल में लगे फायर रील उपकरण के पास घटित इस घटना के तुरंत बाद अस्पताल प्रशासन ने महिला को एम्बुलेंस से यवतमाल के सरकारी अस्पताल रवाना किया। दिग्रस संवाददाता जुबैर खान ने इस घटना की जानकारी हमसे साझा की है। आइए देखते हैं क्या है ये पूरा मामला।
दिग्रस शहर के ग्रामीण अस्पताल में हर शुक्रवार को गर्भवती महिलाएं नियमित जांच के लिए पहुंचती है। शुक्रवार 2 दिसंबर को भी बड़ी संख्या में यहां गर्भवती महिलाएं जांच के लिए पहुंची थी। ऐसे में तहसील के महागांव गांव की रहने वाली निशा आनंद इंगोले नामक 25 वर्षीय महिला जांच के लिए यहां आई हुई थी। जांच कक्ष के सामने लगे फायर हिल उपकरण के पास वह खड़ी थी। ऐसे में संबंधित महिला का स्पर्श उस उपकरण से हुआ और उसे बिजली का जोर का झटका लगा, जिसके बाद सरकारी अस्पताल के कर्मचारी और डॉक्टर हड़बड़ा गए और उस महिला को प्राथमिक उपचार देते हुए एम्बुलेंस से उसे यवतमाल के सरकारी मेडिकल अस्पताल में रवाना किया गया। मालूम हो कि दिग्रस ग्रामीण अस्पताल में हाल ही में अग्निशमन उपकरणों को लगाया गया है। इस उपकरण के पैनलों को लगाने का काम nagpur की एसआर एसोसिएट्स नामक कंपनी द्वारा किया जा रहा है। सूत्रों ने बताया कि फायर होज रील नामक उपकरण, जिसके तार डीपी पैनल से जुड़े थे, उसे अर्थिंग नहीं मिलने से इस उपकरण में बिगाड़ उत्पन्न हुआ और इस उपकरण में बिजली प्रवाहित होने से उस महिला को बिजली का झटका लगा। इस घटना से एक बात तो साफ हो जाती है कि शहर के ग्रामीण अस्पताल प्रशासन द्वारा अग्निशमन उपकरणों को लगाने का जो काम किया जा रहा है वह अस्पताल और अस्पताल में आने वाले लोगों के हित में जरूर है, लेकिन एसआर एसोसिएट्स नामक कंपनी की गैर जिम्मेदारी और इस कंपनी के तकनीकी कर्मचारियों की लापरवाही की बदौलत यह घटना घटी है। इस घटना के बाद यहाँ दूर दराज से आने वाले मरीजों में भय व्याप्त हो चुका है। इस घटना के बाद इस समय अस्पताल के प्रभारी वैद्यकीय अधीक्षक डॉक्टर वीरेंद्र असवार से हमने फोन पर संपर्क किया, तब उन्होंने बताया कि अस्पताल प्रशासन ने इस घटना को संज्ञान में लेते हुए महिला को तत्काल यवतमाल रवाना किया और एसआर एसोसिएट्स नामक कंपनी के प्रतिनिधि और संबंधित तकनीशियन आदि को आड़े हाथों लेते हुए इस बिगाड़ को तत्काल दूर करने के आदेश दिए गए हैं। साथ ही डॉक्टर वीरेंद्र असवार ने यह भी बताया कि अस्पताल प्रशासन के लिए मरीजों की वैद्यकीय सेवा और उनकी सुरक्षा सर्वोपरि है, इसलिए इस घटना को संज्ञान में लेकर इसकी जांच कराने और बिगाड़पूर्ण उपकरणों को दुरुस्त कर अस्पताल में कार्यरत डॉक्टर कर्मचारियों सहित यहां जांच के लिए आने वाले मरीजों की सुरक्षा को सुनिश्चित करने का भी उन्होंने आश्वासन दिया है। इसके बाद एसआर एसोसिएट्स के साइट इंजीनियर अभिषेक चौधरी से भी हमने संपर्क किया। चौधरी ने बताया कि सरकारी अस्पताल के ऊपर डोमेस्टिक पानी की टंकी लगी है, वोल्टेज कम ज्यादा होने से करंट का रिसा होने की आशंका है।
और यही वजह है शायद कि लीकेज से यह हादसा हुआ, जिसे दुरुस्त कर लिया गया है। भविष्य में इस तरह की घटना न हो, इसके लिए भी पर्याप्त व्यवस्था की गई है। कुल मिलाकर देखा जाए तो इस पूरे मामले में काफी हद तक एसआर एसोसिएट्स नामक कंपनी की लापरवाही उजागर हुई है। ऐसे में वक्त रहते अस्पताल प्रशासन संबंधित कंपनी की जवाबदेही तय कर कार्रवाई करे और अस्पताल में आने वाले मरीजों के जान माल की रक्षा की जिम्मेदारी को सुनिश्चित करे, ताकि लोगों में इस घटना को लेकर जो भय व्याप्त हुआ है वो दूर हो सके। BCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।